हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरी channel Healthy Life में। दोस्तों, अभी बारिश की सीज़न में बारिश होने के बाद अलग-अलग जगहों पर अपने एरिया में पानी भर जाता है और बहुत बार ये पानी भरने से उसमें काफ़ी सारे मच्छर पैदा हो जाते हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि हर साल मच्छर काटने की वजह से करीब करीब 10 लाख लोग अलग-अलग बीमारियों की वजह से अपनी जान गंवाते हैं? जी हाँ दोस्तों, ये आंकड़े वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यू एच ओ के हैं। ये आंकड़े आपको चौंकाने वाले हैं। दोस्तों, मच्छर के अलावा ऐसा और कोई जीव नहीं है जिसकी वजह से इतने सारे आदमी की जान एक साल में जाती है। जी हाँ दोस्तों, इसीलिए मच्छर को सबसे ज़्यादा खतरनाक जंतु माना जाता है। दोस्तों, विश्व में 3000 से ज़्यादा मच्छरों की अलग-अलग प्रजातियाँ होती हैं। हालांकि हर एक प्रजाति नुकसानकारक या तो जानलेवा नहीं होती है, किंतु हमारे घर में आने वाले मच्छरों में से यदि एक आध मच्छर भी मलेरिया या डेंगू का हुआ तो उसके हमारी जान को खतरा हो सकता है। दोस्तों, वैसे तो मच्छर पूरे साल पाए जाते हैं, लेकिन खासकर गर्मियों में और बारिश की सीज़न में मच्छरों की संख्या बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। मच्छरों से होने वाले रोगों में डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया मुख्य रोग है, जो कि रोगों की जान भी ले सकते हैं। दोस्तों, मच्छरों की तादाद बढ़ने के कारण मच्छर मारने वाले प्रोडक्ट्स का व्यापार आज दुनिया में करीब करीब पच्चीस हज़ार करोड़ के आसपास पहुंच गया है। दोस्तों, मच्छर मारने वाले प्रोडक्ट्स में कॉइल, लिक्विड, स्प्रे वगैरह शामिल है। ये सभी प्रोडक्ट्स मनुष्य के लिए भी नुकसानकर्ता साबित हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, अभी तक ऐसा कोई प्रोडक्ट नहीं बना है जो केवल मच्छर को मारे और इंसान को नुकसान ना पहुंचाए। दोस्तों, ये प्रोडक्ट्स में बहुत सारे केमिकल्स बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होते हैं, इसीलिए ये एक तरफ मच्छरों को तो भगाती हैं, लेकिन दूसरी तरफ हमारे शरीर को भी नुकसान पहुंचाती है। तो दोस्तों, आज के ये वीडियो में हम मच्छरों से छुटकारा पाने के घरेलू और आयुर्वेदिक उपचार के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक नहीं है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप इस चैनल पे नए हैं तो कृपा करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जिससे आने वाले मेरे सभी वीडियोस की आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगी। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जो दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आज के ये वीडियो में हम तीन अलग-अलग उपायों के बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं पहले नुस्खे की। दोस्तों, पहले नुस्खे के लिए हमें ज़रूरत होगी तेज़पत्ता, नीम का तेल और कपूर की।
दोस्तों, नीम के तेल में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है। मच्छरों को भगाने के साथ साथ ये हमारी त्वचा संबंधी सम, सभी समस्याएँ जैसे कि दाद, खाज, खुजली, सोराइसिस वगैरह को जड़ से ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर है। दोस्तों, ये पहला नुस्खा बनाने के लिए आपको 100 ml नीम के तेल में लगभग एक चमची जलाने वाला कपूर मिलाकर उसको मिश्र करना है। दोस्तों, ये तैयार मिश्रण को किसी बोतल या किसी डिब्बे में भर ले। दोस्तों, उसके बाद दो या तीन तेज पत्तों पर नीम और कपूर के तेल के मिश्रण को लगाकर इसे मच्छरों वाले कमरे में जला दें। दोस्तों, ये प्रयोग करने से मात्र 10 से 15 सेकंड में मच्छरों पर असर होना शुरू हो जाता है। दोस्तों, तेज पत्तों से निकला हुआ धुआँ हमारे दिमाग को शांत करता है। रात को नींद न आना, सर में भारीपन, टेंशन और स्ट्रेस भी दूर करता है। इसीलिए स्पा, मेडिटेशन सेंटर या और कहीं जहाँ पे रिलैक्सेशन होता है वहाँ पे तेज पत्तों को जलाया जाता है। दोस्तों, इसका धुआँ अस्थमा और माइग्रेन के मरीजों के लिए भी लाभदायक होता है। दोस्तों, इसे ज़्यादा खुशबूदार बनाने के लिए नीम के ऑयल में थोड़ा पेपरमिंट भी मिलाया जा सकता है। दोस्तों, आइए बात करते हैं दूसरे उपाय की। तो दोस्तों, ये उपाय में आपको कपूर और नीम के तेल के मिश्रण का दिया जलाकर रात भर अपने बिस्तर के पास रखना है। दोस्तों, ये कपूर और नीम के तेल के मिश्रण का धुआँ मच्छरों को हमारे नज़दीक आने से रोकता है। दोस्तों, अगर आपको बार-बार दिया जलाने से दिक्कत होती है तो आपको छोटे कांच के जार या ऑयल लैंप से या चिमनी बना लेनी चाहिए, जैसा कि हमारे पुराने ज़माने में लोग किया करते थे। इससे आपको बार-बार दिया जलाने की झंझट से भी छुटकारा मिल जाएगा और ये लंबे समय तक रख सकते हैं। दोस्तों, दिए का इस्तेमाल छोटी सी जगहों में और बिस्तर के आसपास के लिए ही कर सकते हैं। बड़ी जगहों के लिए हमें ऑयल बर्नर का इस्तेमाल करना है। दोस्तों, ऑयल बर्नर आपको मार्केट में सस्ते दामों में मिल जाएगा या आप इसे ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं। आमतौर पर ऑयल बर्नर के नीचे के हिस्से में मोमबत्ती होती है। दोस्तों, ऑयल बर्नर में यदि आप मोमबत्ती की जगह पे नीम का तेल या ये मिश्रण लगा के उसको जलाते हैं तो ये आपको मच्छरों से बचाएगा। दोस्तों, अगर यदि आप सफ़र में हैं तो आप सफ़र के दौरान अपने शरीर पे नारियल का तेल, नीम का तेल, लौंग का तेल, पेपरमिंट ऑयल या नीलगिरी का तेल लगा के सफ़र कर सकते हैं। दोस्तों, नेचुरल मॉस्किटो रिपेलेंट बनाने के लिए आपको ये सभी तेल जो मैंने पहले बताया, यानी कि नारियल का तेल, नीम का तेल, लौंग का तेल, पेपरमिंट ऑयल और नीलगिरी का तेल को एक समान मात्रा में मिक्स कर देना है और उसको एक अपने बॉडी पे नेचुरल मॉस्किटो रिपेलेंट की तरह लगा के यूज़ करना है।
दोस्तों, ये सभी तेल हमारी त्वचा के लिए फ़ायदेमंद भी होते हैं और साथ ही ये मच्छरों को हमारे नज़दीक आने से रोकते हैं। दोस्तों तो ये तीनों तरीके जो आज मैंने बताए, ये सभी तरीके हमारे स्वास्थ्य के लिए भी अच्छे हैं। इसका हमारे शरीर पर अच्छा प्रभाव पड़ता है और साथ ही ये मच्छर को भगाने के लिए भी काफ़ी असरदार है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आज का ये वीडियो देखने के बाद आपको मच्छर भगाने के नेचुरल आयुर्वेदिक तरीकों के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मिली होगी और आज के बाद आप बाज़ार में मिलने वाले केमिकल युक्त हानिकारक प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करना बंद कर देंगे। दोस्तों, यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए तथा अपने दोस्तों और परिवारजनों में इसे अवश्य शेयर कीजिए। यदि आप अन्य कोई विषय के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में लिखिए, मैं वो सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाने की अवश्य कोशिश करूँगा। Thank you.